नमस्कार, स्वागत है Bharat Yojna पे। Sad day for Israel as a Hezbollah drone attack. तो देखिए, israel का जो है वो बहुत ही दुखद दिन है, क्योंकि hezbollah की तरफ से यहाँ drone attack हुआ है, जिसमें जो है यहाँ पे बताया जा रहा है कि चार लोग मारे जा चुके हैं और साठ लोग घायल हैं, अंठावन लोग। तो इसी बारे में आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं कि इजरायली बेस पर hezbollah का drone हमला, चार जवानों की मौत और साठ से ज़्यादा घायल। israel की सेना ने कहा कि hezbollah के drone ने रविवार को उसके उत्तरी ठिकानों में से एक पर हमला कर चार सैनिकों को मार डाला। hezbollah के drone ने रविवार को उसकी उत्तरी ठिकानों में से एक हमला पर israel के चार सैनिकों को मार डाला है। israel की सेना ने इस बारे में जानकारी दी। हाइफा के पास बिन्यामिना में एक सैन्य परीक्षण शिविर पर किया गया हमला तेईस सितंबर के बाद से इजरायली बेस पर सबसे घातक हमला है। इससे पहले भी लेबनान की तरफ से अटैक हुआ था, पर यह माना जा रहा है कि और खतरनाक अटैक किया गया है। जब से israel ने लेबनान में hezbollah पर अपने हमलों को तेज किया है, इस हमले में इमरजेंसी सेवाएं ने साठ से अधिक घायल होने की सूचना दी है। israel का स्कूल पर हमला। अब देखिए, यहाँ पे लेबनान तो यहाँ अटैक किया है और यहीं पे जो है फिर israel की तरफ से वहाँ गाजा में अटैक किया गया है। पंद्रह बताया जा रहा है कि जो israel अटैक किया है स्कूल में, वहाँ पे पंद्रह लोगों का मौत हो चुका है। इस बीच गाजा के अधिकारियों ने कहा कि रविवार को विस्थापित लोगों के लिए आश्रय के रूप में इस्तेमाल किए जा रहे एक स्कूल पर इजरायली हमले में मरने वाले की संख्या पंद्रह बताई गई है, जिसमें पूरे परिवार शामिल हैं। बहुत लोग जो है अपने घर छोड़ के अब जो रहने का जगह था स्कूल, वहां पे हमला किया गया है। लेबनान के दक्षिण में israel और hezbollah बलों के बीच लड़ाई के बीच संयुक्त राष्ट्र शांति सैन्य ने कहा कि वे फिर से गोलीबारी की जद में हैं। उन्होंने कहा कि इजरायली पीएम द्वारा सेना से क्षेत्र से हटने का आह्वान करने के बाद इजरायली सैनिकों ने दो टैंकों के साथ संयुक्त राष्ट्र की चौकी में जबरन प्रवेश किया है। तो मैंने आपको कल के वीडियो में बताया ही था, जो वहाँ पे यूएन पीस कीपर जो है वहाँ पे बाउंड्री बनाया हुआ है, एक मार्क बना हुआ है, उसके अंदर israel नहीं आ सकता है। पर israel के जो प्राइम मिनिस्टर हैं नेतन्याहू, उन्होंने क्लियर बोल दिया है कि आप वहां से हट जाइए, आप अपना जो ट्रूप्स है उसको हटा दीजिए, हम अंदर आ रहे हैं। तो उसी बारे में बताया जा रहा है कि दो टैंक लेके घुसते हुए दिख रहा है। hezbollah का israel को जवाब। israel की सेना ने कहा कि गोलीबारी के दौरान एक टैंक संयुक्त राष्ट्र की चौकी में घुस गया था। hezbollah ने रविवार देर रात कहा कि उसने हाइफा के प्रमुख शहर से लगभग तीस किलोमीटर दक्षिण में बिन्यामिना सीवर पर हमलावर drone लॉन्च किया। उनका ये हमला इजरायली हमलों के जवाब में किया गया था, जिसमें गुरुवार को हवाई हमले भी शामिल थे, जिसके बारे में लेबनान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि मध्य बेरूत में कम से कम बाईस लोग मारे गए। hezbollah की israel को चेतावनी। एक बयान में hezbollah ने israel को चेतावनी दी कि आज दक्षिण हाइफा में जो भी हुआ है वो आपने देखा है, वो उसके सामने कुछ भी नहीं है। अगर वो हमारे महान और प्यारे लोगों के खिलाफ अपनी आक्रामकता जारी रखने का फैसला करता है। एक इजरायली स्वयंसेवी बचाव सेवा यूनाइटेड हत्ज़ालाह ने कहा कि बिन्यामी में इसकी टीमों ने 60 से अधिक घायल लोगों की सहायता की, जिनकी चोटें हल्की से लेकर गंभीर थी। hezbollah गाजा में हमास आतंकवादियों के समर्थन में एक साल से अधिक समय से israel में रॉकेट और drone दाग रहा है। हालांकि सितंबर के अंत से इसके हमले देश में और भी आगे तक पहुंच गए हैं। israel की अत्याधुनिक एयर डिफेंस सिस्टम ने अधिकांश हमलों को नाकाम कर दिया है। आसमान से गिरते मलबे से बहुत कम हताहत हुए हैं। लेबनान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा, israel के हमलों में इक्यावन लोगों की हुई मौत। लेबनान जो अभी अटैक किया उससे पहले जो है israel हमला किया था, उसके बारे में बताया जा रहा है कि इक्यावन लोगों का मौत हो चुका है। लेबनान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि रविवार को israel के हवाई हमले में इक्यावन लोगों की हुई मौत और एक सौ चौहत्तर अन्य लोग घायल हुए। मारे गए लोगों में से बाईस लोग उत्तर के माउंट लेबनान इलाके में मारे गए हैं, जबकि दस लोगों की मौत दक्षिणी नबाती क्षेत्र में हुई है। ब्यूफोर्ट कैसल के पश्चिमी में मैफाडाउन गांव में छापेमारी के दौरान पांच लोगों की मौत हुई है और एक व्यक्ति घायल हुआ है। इजरायली डिफेंस फोर्सेज ने कहा कि उसकी वायुसेना ने लेबनान में hezbollah के दो सौ ठिकानों को निशाना बनाया है, जबकि इजरायली सैनिकों ने नजदीकी मुठभेड़ में हवाई हमलों में कई चरमपंथियों को मार दिया है। इस बीच hezbollah ने कहा कि उसने उत्तरी israel के पोर्ट सिटी हाइफा के पास स्थित स्टेला मैरिस नौसेना बेस पर हमला किया है और ये जो हमला है वो drone से किया गया था। नहीं बजा था कोई सायरन। ये जो अटैक किया गया, आपको मालूम है जब भी अटैक होने वाला रहता है उससे कुछ पहले ही आपको, कुछ मिनट पहले या कुछ देर पहले ही आपको बता दिया जाता है, वहाँ सायरन बजने लगता है israel में, तो लोग अलर्ट हो जाते हैं कि कुछ होने वाला है, तो वो बंकर में चले जाते हैं या जो आर्मी है वो अलर्ट हो जाते हैं। पर यहाँ बताया जा रहा है कि कोई भी सायरन नहीं बजा था। idf ने बताया कि drone हमला शाम को सात बजे से कुछ पहले ही हुआ। इजरायली मीडिया रिपोर्ट में कहा गया कि इसने बेस के अंदर एक डाइनिंग हॉल को निशाना बनाया था। idf ने बताया कि सात और सैनिक गंभीर रूप से घायल हैं, जबकि अन्य चौदह को मध्यम चोट आई है। अट्ठाईस अन्य घायल लोगों को अलग अलग अस्पताल में भर्ती किया गया है। बताया जा रहा है कि drone के आने के पहले कोई सायरन नहीं बजा था, जिससे सैनिकों को सुरक्षित होने का मौका नहीं मिला। देर रात idf के प्रवक्ता डैनियल हगारी ने बताया कि घटना की परिस्थितियों की जांच की जा रही है, क्योंकि drone israel में घुसने के बाद कोई चेतावनी सायरन नहीं बजा था। हगारी ने लोगों से हमले के बारे में अफवाह न फैलाने की अपील की और कहा कि अभी तथ्य जुटाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा, हम जांच करेंगे कि कैसे एक यूएवी बिना किसी चेतावनी के घुस सकता है और एक बेस पर हमला कर सकता है। समुद्र के रास्ते घुसा था drone. इजरायली सेना के प्रवक्ता ने कहा कि युद्ध की शुरुआत से ही israel को यूएवी के खतरे का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने आगे कहा, हमें बेहतर सुरक्षा प्रदान करने की आवश्यकता है। हम इस घटना की जांच करेंगे, इसके सीखेंगे और सुधार करेंगे। टाइम्स ऑफ israel ने idf की शुरुआती जांच रिपोर्ट का हवाला देते हुए बताया कि लेबनान से लॉन्च किए गए दो drone समुद्र के रास्ते से इजरायली क्षेत्र में घुसे थे। ये दोनों मिरसाद drone थे, जिन्हें ईरान के अबाबिल टी के नाम से जाना जाता है। यह hezbollah का आत्मघाती drone है। इजरायली रडार से गायब हो गया था drone. बताया जा रहा है कि सायरन ना बजने का कारण शायद यही हो सकता है कि जो रडार से ही गायब हो गया था। दोनों drone को इजरायली रडार ने ट्रैक किया था और एक को हाइफा के उत्तर में तट पर मार गिराया। इजरायली वायु सेना के विमानों और हेलीकॉप्टर ने दूसरे drone का पीछा किया, लेकिन यह रडार से गायब हो गया। इजरायली सेना का इसका पता नहीं लगा सकी, क्योंकि संभवतः यह जमीन के बहुत करीब उड़ रहा था। रडार आपको मालूम है कि आप जमीन से जितना नीचे जमीन के समतल से उड़िएगा तो आपको मालूम नहीं चलेगा, रडार पकड़ नहीं पाता है। ऊपर जितना जाइएगा रडार काम करता है, रडार से पकड़ा जाइएगा। कोई सायरन भी नहीं बजा, इसलिए अनुमान लगाया है कि यह दुर्घटनाग्रस्त हो गया होगा। अनुमान है कि रडार से गायब हुआ drone और हमला करने वाला दोनों एक ही थे। फिलहाल इजरायली सेना इसकी जांच कर रही है। देखिए, अभी जब तक जांच नहीं होगा तब तक कंफर्म बताया नहीं जा सकता है कि सायरन बजा क्यों नहीं, उसको आयरन डोम पकड़ क्यों नहीं पाया। लोग तो यही सोच रहे हैं कि आयरन डोम इसको पकड़ क्यों नहीं पाया, ये गायब कैसे हो गया drone. और लोग बोल रहे हैं कि वही drone है जो अटैक किया गया है, उसी drone से चार लोग मारे गए हैं, पता लगाया जा रहा है। तो I hope कि आपको इस वीडियो से सारा कुछ समझ में आ गया होगा। नमस्कार, स्वागत है Bharat Yojna पे। Sad day for Israel as a Hezbollah drone attack. तो देखिए, israel का जो है वो बहुत ही दुखद दिन है, क्योंकि hezbollah की तरफ से यहाँ drone attack हुआ है, जिसमें जो है यहाँ पे बताया जा रहा है कि चार लोग मारे जा चुके हैं और साठ लोग घायल हैं, अंठावन लोग। तो इसी बारे में आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं कि इजरायली बेस पर hezbollah का drone हमला, चार जवानों की मौत और साठ से ज़्यादा घायल। israel की सेना ने कहा कि hezbollah के drone ने रविवार को उसके उत्तरी ठिकानों में से एक पर हमला कर चार सैनिकों को मार डाला। hezbollah के drone ने रविवार को उसकी उत्तरी ठिकानों में से एक हमला पर israel के चार सैनिकों को मार डाला है। israel की सेना ने इस बारे में जानकारी दी। हाइफा के पास बेनियामिना में एक सैन्य परीक्षण शिविर पर किया गया हमला। तेईस सितंबर।